Hello friends, welcome to our channel. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे AITT exam 2020 18 से 20 सेशन और 19 से 20 सेशन वालों के लिए कुछ ऑफिशियली अपडेट जो Dgt ने जारी किया है। ITI Exam Online होंगे या ऑफलाइन होंगे और ये एग्ज़ाम कब होंगे, सारी जानकारी इस वीडियो में देंगे। वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा मेरे साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ऑनलाइन या ऑफलाइन एग्ज़ाम को लेकर के Dgt ने एक वीडियो कॉन्फ्रेंस किया है, जिसके माध्यम से कुछ प्रमुख बिंदु इस नोटिस के माध्यम से बताया गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि महामारी के कारण लंबित रही जनवरी फरवरी परीक्षा 2020 एवं मुख्य परीक्षा जुलाई अगस्त 2020 को नवंबर 2020 के चतुर्थ सप्ताह से करवाया जाना प्रस्तावित है। यानी नवंबर के फोर्थ वीक में जो है ये एग्ज़ाम होना प्रस्तावित है। और दो नंबर पॉइंट की बात करें तो इसमें कह रहा है कि वार्षिक पद्धति की परीक्षाएं कंप्यूटर बेस्ड, अगर आप एनुअल से हैं तो वो परीक्षाएं कंप्यूटर बेस्ड करवाया जाना प्रस्तावित है। अर्थात थ्योरी और आपका वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस और ये सारी परीक्षाएं जो हैं ऑनलाइन होगी और Dgt द्वारा संबंधित एजेंसी के माध्यम से जो भी आपका एजेंसी Dgt सेलेक्ट करेगी उसके माध्यम से कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट करवाई जाएगी, जिनका रजिस्ट्रेशन एवं परीक्षा शुल्क एजेंसी द्वारा पोर्टल के माध्यम से लिया जाएगा। और साथ ही प्रायोगिक परीक्षा और प्रायोगिक परीक्षा एवं इंजीनियरिंग ड्राइंग की परीक्षा राज्य निदेशालय द्वारा संपादित करवाई जाएगी। यानी ये जो है स्टेट डायरेक्टर के द्वारा ड्राइंग और जो प्रैक्टिकल के एग्जाम होंगे वो स्टेट डायरेक्टर लेंगे। उसके बाद आगे बात करें तो जिनके लिए संस्थान स्वयं को ही नियमानुसार परीक्षा केंद्र रखा जाना प्रस्तावित है। यानी संस्थान अपने अनुसार से अपना केंद्र सेलेक्ट करेगी। उसके यदि संस्थान नियमानुसार NCVT से अफिलिएटेड है तो आगे बात करें तो इनका परीक्षा शुल्क राज्य निदेशालय द्वारा प्रति परीक्षार्थी दो सौ रुपये, यानी एग्जाम शुल्क की बात करें जो ड्राइंग का होगा या फिर प्रैक्टिकल का होगा उसका एग्जाम शुल्क दो सौ रुपये होंगे। और साथ ही जबकि सेमेस्टर प्रणाली के लिए परीक्षाएं ओएमआर सीट पर करवाया जाना प्रस्तावित है। इन परीक्षार्थियों के लिए पाँच सौ रुपये शुल्क देने होंगे। यानी जो सेमेस्टर, जो अभी सेमेस्टर के एग्जाम देने हैं उनको, उनको जो है एग्जाम शुल्क के रूप में पाँच सौ रुपये देने होंगे। आगे यहाँ पर बात करें तो वार्षिक पद्धति की कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा, वार्षिक पद्धति की कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट की तैयारी हेतु Dgt द्वारा Nimi mock test mobile app, पिछली वीडियो आप मेरा देखिएगा तो उसमें हमने बताया है कि नीमी मॉक टेस्ट इस ऐप्स को कैसे डाउनलोड करना है, कैसे आपको रजिस्टर करना है और कैसे आपको टेस्ट देना है, ये पिछली वीडियो मैंने बताया है, तो जाके पिछली वीडियो नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। आगे बात करें तो Nimi mock test mobile app तैयार किया गया है, जिसके संबंध में पूर्व, पूर्व से भी RCVET Jodhpur द्वारा सभी संस्थानों को सूचित किया जा चुका है और Dgt के अधिकारियों द्वारा पुनः निर्देशित किया गया है कि उक्त ऐप पर प्रशिक्षणार्थियों को अधिक से अधिक मॉक टेस्ट की मतलब एक्सरसाइज करवाई जाए करवाई जाए ताकि वो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए पूर्णतः तैयार हो जाए। मतलब कंप्यूटर बेस्ड मतलब एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चंस आएंगे, कैसे आपको टेस्ट देना है, मतलब पूरा तैयारी जो है इस ऐप के माध्यम से आप घर बैठे कर सकते हैं। आगे यहाँ पर बात करें तो उक्त ऐप में मॉक टेस्ट के प्रश्न पत्र का पैटर्न उसी प्रकार से है जैसा कि परीक्षा में प्रश्न पत्र आएगा। यानी आपके जो ऐप्स है उसमें ऐसा ही प्रश्न दिया गया है जो प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, मतलब उसी टाइप के एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे। आगे यहाँ पर बात करें तो प्रशिक्षणार्थियों को अच्छे परीक्षा परिणाम के लिए नीमू मॉक टेस्ट ऐप पर आधिकारिक समय अभ्यास आवश्यक है। आगे बात करें यहाँ पर तो Dgt रिकॉर्ड के अनुसार पिछले आठ से दस महीने में राज्य के ट्रेनर एवं ट्रेनी ने मॉक टेस्ट करवाने में अच्छी प्रगति दर्ज करवाई है, परंतु अभी भी अनुरूप प्रगति नहीं हो पाई है। अतः सभी संस्थान के अनुदेशक के माध्यम से मॉक टेस्ट का नीमी मॉक टेस्ट ऐप पर शेड्यूल शेड्यूल बनाकर मॉक टेस्ट करवाई जाए। यानी जो है ये जो जो भी आपके इंस्ट्रक्टर हैं, जो भी आपके अनुदेशक हैं, वो अपना एक शेड्यूल बनाएंगे, उसके माध्यम से टेस्ट करवाएंगे, इन्होंने बताया है। अगले पॉइंट की बात करें तो अगले पॉइंट में बताया गया है कि Dgt भारत सरकार नई दिल्ली द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में यह भी निर्देशित किया गया है कि भविष्य में मार्कशीट आदि में यदि कोई संशोधन करवाना है तो प्रक्रिया ऑनलाइन पोर्टल द्वारा स्वयं परीक्षार्थी द्वारा निर्धारित शुल्क के साथ संपन्न की जाएगी। यानी ये काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर बात करें अगर आपके मार्कशीट वगैरह में किसी प्रकार की कोई गलती हो जाती है, कोई त्रुटि हो जाती है, तो उस वो जो है आप ऑनलाइन स्वयं कर सकते हैं। पहले जो होता था आप कॉलेज जाते थे, कॉलेज के माध्यम से मतलब जो भी स्टेट डायरेक्टर के कॉलेज जो है आप स्टेट डायरेक्टर के पास जाता था और इस तरीके की सुधार के लिए, तो आपको अब दौड़ना नहीं पड़ेगा, आपको जो है अब ऑनलाइन ये सारी काम कर सकते हैं खुद से। आगे यहाँ पर बात करें तो स्वयं परीक्षार्थी द्वारा निर्धारित शुल्क के साथ संपन्न की जाएगी। विस्तृत गाइडलाइन डीजीसी से प्राप्त होते ही सभी संस्थानों को भिजवा दी जाएगी। आगे बात करें तो अतः मार्च 2020 से ट्रेनी के डाटा में किसी भी प्रकार के संशोधन हेतु आरसीबीईटी को भेजे गए प्रार्थना पत्र एवं दस्तावेज पर किसी प्रकार का कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। सभी प्रकरणों का निस्तारीकरण ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से होगा। यानी जो है जितना भी अब काम हो रहा है अब सब लगभग लगभग ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से किया जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को जितना हो सके अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।